ये हमारा एपिसोड नंबर फोर है। हम फंडामेंटल ऑफ़ एक्यूपेंचर की बात कर रहे हैं। आज हमें बात करनी है हॉररी पॉइंट, जो हम कल भी थोड़ा बात कर चुके हैं। यॉन सोर्स पॉइंट या organ source point, Z cleft point, Liu connecting point, alarm point जिसमें हमें बैक पॉइंट और फ्रंट म्यू पॉइंट जिसमें होते हैं। इतना हमारा आज का चैप्टर है। फ़र्स्ट हमने कल बात करी थी कि जो हमारा, हमने एक एग्जाम्पल लिया लंग्स मेरिडियन का। लंग्स मेरिडियन में वन टू लेके इलेवन पॉइंट्स होते हैं। हर पॉइंट फाइव एलिमेंट से मिलकर बना है। हर पॉइंट फाइव एलिमेंट से मिलकर बना है, यानी कि एल यू वन से लेकर एल यू इलेवन तक सब पॉइंट फाइव एलिमेंट से मिलकर बने हैं। लेकिन कुछ पॉइंट अलग से सेलेक्ट किए हैं जो कि डोमिनेंट है। जैसे कि एल यू इलेवन है, ये वुड पॉइंट है, एल यू टेन है, ये फायर पॉइंट है, L U eight metal point है, L U nine earth point है, L U seven Liu connecting point है, L U six Z cleft point है, एल यू फाइव जो है वो वाटर पॉइंट है। तो यानी कि ये क्यों किसी तरह सेलेक्ट किए गए हैं ये पॉइंट। मगर हमें आज बात करनी है पहले हॉररी पॉइंट की। हॉररी पॉइंट क्या होता है? जो भी मेरिडियन है वो एक मेरिडियन एक तत्व से बनी है, यानी कि अब जैसे हम लंग्स मेरिडियन की बात कर रहे हैं, इसका एलिमेंट मेटल एलिमेंट है। मेटल एलिमेंट जो है इस 11 पॉइंट्स में से जो मेटल पॉइंट हुआ इस मेरिडियन का, उसको हम हॉररी पॉइंट बोलते हैं। यानी कि लंग्स की बात कर रहे हैं तो मेटल पॉइंट, अगर हम बात करेंगे फायर की यानी कि हार्ट एलिमेंट की बात करेंगे तो उसका फायर पॉइंट, अगर हम बात करेंगे अर्थ एलिमेंट जैसे कि स्प्लीन की बात कर रहे हैं तो उसका अर्थ पॉइंट, जैसे हम बात करेंगे वाटर एलिमेंट की जैसे किडनी की अगर हम बात करना चाहेंगे तो उसका वाटर पॉइंट, ये जो है हॉररी पॉइंट हुए। यहाँ पर क्या होता है, इस हॉररी पॉइंट का, का क्या काम है, ये यहाँ पर एक तरह से रिसीवर होता है, वो एनर्जी को कॉस्मस से रिसीव करता है। यानी कि हॉररी पॉइंट जो है, जो हम लंग्स मेरिडियन पे बात कर रहे हैं, ये एल यू एट है लंग्स मेरिडियन का हॉररी पॉइंट, ये कॉस्मस से एनर्जी को रिसीव करता है।
वैसे तो पूरे दिन करता है, लेकिन जो लंग्स का जो मैक्सिमम ऑर्गन क्लॉक के हिसाब से टाइम है वो three to five A M का टाइम है। तो हॉररी पॉइंट जो मेनली जो काम करता है, क्योंकि बाहर भी उस समय मेटल एनर्जी है और बॉडी को ये उस मेटल एनर्जी जो बाहर कॉस्मोस में मेटल एनर्जी है उससे सामंजस्य स्थापित कराता है और बाहर का मेटल एनर्जी जो है वो बॉडी के अंदर एंटर करती है। तो ये इसलिए इसको बोलेंगे, मैंने हॉररी पॉइंट यानी कि रिसीवर पॉइंट हुआ। ये एनर्जी को बाहर से रिसीव करने के बाद ये सारी एनर्जी को कहाँ देता है? ऑर्गन सोर्स पॉइंट को देता है, ठीक है ना। तो हॉररी पॉइंट के लिए जो मैं इसकी एक बार से मैं इसके पढ़ के सुनाता हूं आपको। The horary point are the command point and are the point on the meridian that is the same element as the official on which it is residized. यानी कि जो उसका एलिमेंट है उस वही पॉइंट जो है उसका हॉररी पॉइंट हुआ। तो हम ऐसे बोलेंगे thus the horary point will always be the fire point of the fire meridian, earth point of the earth meridian, और इसी प्रकार जैसे मैंने सबको डिवाइड करेंगे। ये मैंने एक जगह लिख दिए हैं, जैसे लंग्स मेरिडियन का L U eight metal point है, ये इसका हॉररी पॉइंट हुआ। लार्ज इंटेस्टाइन का L I one horary point है, जो कि ये इसका मेटल पॉइंट है। स्टोमक मेरिडियन का स्टोमक 36 अर्थ पॉइंट है, जो कि इसका मेटल पॉइंट है। स्प्लीन का S P three earth point है, जो कि इसका हॉररी पॉइंट हुआ। ये इसी प्रकार सारे पॉइंट मैंने यहाँ पर एक जगह लिख दिए हैं। इनकी लोकेशन क्या है ये भी मैंने एक जगह आपको दे दी है, जैसे कि एल यू एट कहाँ पर है, एल यू वन कहाँ पर है, stomach 36, S P three, H eight, S I five, urinary bladder 66, kidney का 10 नंबर, पेरिकार्डियम का 8 नंबर, टिपल वार्मर का 6 नंबर, गॉल ब्लैडर का 41 और लीवर का 1। इन सब की लोकेशन भी यहाँ पर मैंने दी है आपको। नेक्स्ट वन, हम बात करते हैं यौन सोर्स पॉइंट। मैंने अभी आपको बताया था कि हॉररी पॉइंट से एनर्जी आती है और वो अपनी एनर्जी यौन सोर्स पॉइंट पे दे देता है, जिसको हम ऑर्गन सोर्स पॉइंट भी बोलते हैं। यहाँ पर क्या होता है, the yon source point are where the yon की, यानी कि जो यौन की मतलब प्रीनेटल की, द बॉडी प्रीमोडियल यानी कि, अ, पेरेंटल की पूल्स। यहाँ पर जो फूड की है, जो आपकी खाने से प्राप्त ऊर्जा है, और प्रीनेटल की है, ये दोनों यहाँ पर आकर पूल होते हैं, यानी कि मिलते हैं आकर। Each of the 12 meridian has a yon source point. हर जितनी भी मेरिडियन है 12 मेरिडियन, उन 12 के 12 मेरिडियन का ऑर्गन सोर्स पॉइंट होता है, यानी कि यौन सोर्स पॉइंट होता है।
या यहाँ पर क्या होता है कि यांग एनर्जी और यिन एनर्जी आपस में इंटरचेंज करते हैं, अपनी एनर्जी को इंटरचेंज करते हैं। अगर हम यान सोर्स पॉइंट को ट्रीट करते हैं तो ये उस ऑर्गन का यांग और यिन दोनों को बैलेंस करता है, यानी कि here the yang energy interchange by the yin energy and vice versa. हम इस पॉइंट को एज ए चेक पॉइंट भी बोल सकते हैं। We can check the vitality of the organ by testing these point. So we can call these point use as testing point. अगर कोई ऑर्गन में एनर्जी डेफिशिएंट है या ऑर्गन में एनर्जी एक्सिस है, तो हम उस ऑर्गन के ऑर्गन सोर्स पॉइंट की अगर मैं इन्फ्रेंस निकालूँगा, एनर्जी निकालूँगा, तो उससे मैं उसकी टेस्टिंग करके उससे पता कर सकता हूँ कि ये ऑर्गन टोन है या सिडेट है। आज मैंने लिंक नहीं दिया है और 63 लोग आए हैं अभी तक। अपना दिमाग नहीं लगा रहे हैं कि लिंक वही चल, तीन दिन से चल रहा है, तो आज मैंने सोचा था कि शायद ना दे के काम चल जाए, तो वही तीन दिन से वही लिंक चल रहा है, वही आईडी वही पासवर्ड है, और जब तक ये क्लास चलेगी वही सेम चलेगा। आपको डेली उसी आईडी और उसी पासवर्ड से आपको एंटर होना है मीटिंग के अंदर। यहाँ पर क्या होता है, हम यौन सोर्स पॉइंट की बात कर रहे हैं। The original key of yin organ are the earthly energy of पूर्व जन्म। जो जितने भी यिन ऑर्गन हैं उन सबका जो अर्थ पॉइंट है वही यौन सोर्स पॉइंट है, यानी वही ऑर्गन सोर्स पॉइंट है। जितने भी यिन ऑर्गन हैं उनका जो अर्थ पॉइंट है वही ऑर्गन सोर्स पॉइंट है या यौन सोर्स पॉइंट है। जो हमें ऑर्गन जो अंदर मिलते हैं यिन ऑर्गन, वो हमें पूर्व जन्म यानी कि जो, जो प्रीनेटल एनर्जी है, ऐसा माना गया है कि जो पूर्व जन्म में हमने जो कर्म किए हैं उसके कर्मों के द्वारा हमें ये यिन ऑर्गन मिलते हैं, ठीक है ना। The original key of yin organ are the earthly energy of the पूर्व जन्म which is earned by the karma of the पूर्व जन्म। That's why the earth point are the organ source point और द यिन ऑर्गन। तो हम यहाँ पर टोनिफाई करते हैं इसको ऑर्गन सोर्स पॉइंट को, तो हमारा जो है to tonify yin organ tone organ source point. हमें जब भी किसी यिन ऑर्गन को टोन करना होगा तो हमें उसके ऑर्गन सोर्स पॉइंट को टोन, जरूर टोन करना चाहिए। जो यांग ऑर्गन होते हैं उनका जो ऑर्गन सोर्स पॉइंट है वो यांग ऑर्गन को टोन नहीं करता है। The yang organ source point are not used to tonify yang organs but can be used to expel pathogenic factors and or release the excess patterns. वो ये क्या काम करता है, ये आपका जो पैथोजन बाहर से अटैक हुआ है हमारी बॉडी पे कोई भी पैथोजेनिक फैक्टर्स का, वायरस या कोई भी चीज का, उससे हमारे शरीर की रक्षा करता है। यानी कि ये जो यौन सोर्स पॉइंट है उससे हमारे शरीर की रक्षा करता है जो कि पैथोजेनिक फैक्टर ने आपको अटैक किया है बाहर से।
नेक्स्ट वन, जैसे कि अब ये मैं यांग एक जगह लिखे हैं ये, जैसे एल आई फोर है, ये विंड हीट अटैक को कम करता है। जैसे ट्रिपल वार्मर फोर है, ये ही गॉलब्लेडर की हीट को कम करता है। एस आई फोर है, treat pain along the S I meridian, जब भी एस आई मेरिडियन के अलोंग पेन आएगा उसको कम करता है। स्टोमक 42 है, acute facial paralysis from wind cold, wind cold attack से अगर आपको किसी को एक्यूट फेशियल पैरालिसिस हुआ है उसको ट्रीट करने के काम आता है। गॉल ब्लैडर 40 है, रिजॉल्व लीवर की स्टैग्नेशन। यूरिनरी ब्लैडर 64 है, resolve damp cold in the lower warmer. तो ये जो यांग ऑर्गन के जो पॉइंट हैं वो किसी न किसी बाहरी अटैक से हमारे शरीर की रक्षा करते हैं। जो यिन ऑर्गन के जो पॉइंट है, जैसे यौन सोर्स पॉइंट है, मैंने सारे एक जगह लिखे हैं यहाँ पर ऑर्गन सोर्स पॉइंट, जैसे लंग्स का है L U nine, large intestine का एल आई फोर, स्टोमक का है स्टोमक फोर्टी टू, स्प्लीन का है एस पी थ्री, हार्ट का है एच सेवन, स्मॉल इंटेस्टाइन का है S I four, urinary bladder is urinary bladder sixty four, kidney is K three, pericardium is pericardium seven number, Sanjiao या ट्रिपल वार्मर is S J four या टी डब्ल्यू फोर, गॉल ब्लैडर का जी बी फोर्टी और लीवर का लीवर थ्री। ये हमारे ऑर्गन सोर्स पॉइंट है। मैंने कल भी आपको बताया था कि यहाँ पर दोनों एनर्जी यानी फूड की, प्रीनेटल की और पोस्टनेटल की यहाँ पर आकर पूल होती है, दोनों मिलती हैं आकर और उसके बाद मेरिडियन में यहाँ से फ्लो करती है। ये ऑर्गन सोर्स पॉइंट मैंने सब जगह एक, एक जगह लिखे हैं। ये फिर again organ source point absorb all the energy, जैसे किडनी एसेंस, फूड की, कॉस्मिक एनर्जी, इट एब्जॉर्ब और lighten all the colour, so its colour are black और व्हाइट। क्योंकि ये क्या करता है, ऑर्गन सोर्स पॉइंट क्या करता है, ये सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है अपने अंदर, तो इसलिए इसका जो अगर हम कलर सेलेक्ट करते हैं इसका, तो हम उसको ब्लैक कलर से या व्हाइट कलर से इसको हम इंडिकेट करते हैं। तो ये एक फिगर में मैंने फिर ऑर्गन सोर्स पॉइंट एक जगह लिखे हैं जो कि मैंने आपको पहले बताए थे। ये उनकी लोकेशन भी मैंने यहाँ पर दी है कि कहाँ पर उनकी लोकेशन है। एस जे फोर की कहाँ पर है, टी डब्ल्यू फोर की कहाँ पर है, एल आई फाइव कहाँ पर है, एल यू नाइन कहाँ पर है। ये सारी लोकेशन आपको एक बार चेक करके आपको लगानी होगी। Next one is Z cleft point. जैसे कि मैंने आपको ये फिगर पहले दिखाई थी, लंग्स मेरिडियन का पॉइंट दिखाया था, मैंने कहा था कि हॉररी पॉइंट से जो है एनर्जी रिसीव होती है और वो एनर्जी कहाँ पर जाती है, वो लंग्स के, जैसे हम लंग्स की बात कर रहे हैं तो उसके ऑर्गन सोर्स पॉइंट यानी कि एल यू नाइन पे वो एनर्जी आती है और उसके बाद वो एनर्जी पूरे मेरिडियन में डिस्ट्रीब्यूट होती है, यानी कि वो फ्लो करती है।
Sir, excuse me sir.
जी
सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से पेशेंट में हमने हॉररी पॉइंट पे हमने नीडल लगानी है?
कौन से?
कौन सा पेशेंट हो जब मतलब किस कैसे हम डायग्नोज करेंगे इसको कि कौन से पॉइंट पे हमने नीडल लगानी है हॉररी पॉइंट पे?
आपको अगर उसका ऑर्गन पता है कि उसका कौन सा ऑर्गन डेफिशिएंट है तो हम उसके डेफिशिएंट ऑर्गन के हॉररी पॉइंट पे हम निडल लगाएँगे। यानी कि अगर आपको पता है डायग्नोस में आएगा वो, अभी तो सिर्फ़ हम सिर्फ़ इसकी वो इन पॉइंटों को जान रहे हैं।
ठीक है।
आप अभी डायग्नोज में हम नहीं बात कर रहे हैं, हम इसको सिर्फ़ जान रहे हैं कि ये पॉइंट होता क्या है। जब डायग्नोज पे आते हैं तो तब हमें इसका, इसको यूज़ कैसे करते हैं वहाँ पर हम बात करते हैं।
तो जैसे यौन सोर्स पॉइंट में तो हमें पता है कि ये टेस्टिंग पॉइंट है।
हाँ। अगर आपका लंग्स वीक है, अगर आपका लंग्स वीक है तो आपको सुबह तीन बजे से पाँच बजे तक लंग्स के हॉररी पॉइंट को ट्रीट करना चाहिए, टोन करते हैं।
तो फिर हॉररी
अगर कोई भी किसी का ऑर्गन आपको पता है कि कोई ऑर्गन वीक है, जैसे किडनी वीक है, तो आपको किडनी के हॉररी पॉइंट पे आपको ट्रीटमेंट करना चाहिए। ऐसा करके है।
ठीक है ठीक है thank you sir.
मैं यह बात कर रहा था कि हॉररी पॉइंट से एनर्जी को रिसीव किया, ऑर्गन सोर्स पॉइंट पे एनर्जी को दिया, लेकिन ऐसा है कि मेरा ऑर्गन सोर्स पॉइंट जो है वो बैटरी है, वहाँ पर एक तरह से बैटरी लगी हुई है, और कोई अपना ये स्पीकर माइक को ऑफ करके रखें क्योंकि मेरे को आवाज आती है तो डिस्टर्ब होता है। मैं यह बता रहा था कि अब ये क्या होगा, अगर मेरा बैटरी चार्ज है, यानी कि मेरा एल यू नाइन यहाँ पर चार्ज है, और कॉस्मिक एनर्जी तो आएगी या फूड एनर्जी तो वहाँ पर आएगी, जब भी हम खाना खाएँगे तो आएगी, तो जो एक्सिस एनर्जी आ रही है उसका क्या होता है, यानी कि जो एल यू नाइन पर जो कॉस्मिक एनर्जी आई, जो प्रीनेटल एनर्जी आई या फूड एनर्जी जो यहाँ पर आई, बैटरी को चार्ज करने के बाद वो एनर्जी का क्या होता है जो कि बच जाती है एनर्जी, जो बची हुई एनर्जी है, यानी कि जो बाकी एनर्जी है वो आपकी जी क्लेफ्ट पॉइंट पे चली जाती है। यानी कि जी क्लेफ्ट पॉइंट क्या करता है, G cleft point works like a entry gate of the vessels. यहाँ पर क्या करता होता है कि ये एनर्जी जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो जी क्लेफ्ट पॉइंट पे चली जाती है और वहाँ से अंदर वो अंदर हमारी बॉडी के अंदर वेसल्स होते हैं, एट एक्स्ट्राऑर्डिनरी वेसल्स होते हैं, वो वहाँ पर चली जाती है एनर्जी, और उस वेसल्स में हम कितनी भी एनर्जी को स्टोर कर सकते हैं। अगर हमें कभी-कभी कोई एक्सीडेंट होता है और एक्सीडेंट होने के बाद हमारा लंग्स की एनर्जी एकदम से सिंक कर जाती है, यानी कि बैटरी एकदम से डिस्चार्ज हो जाती है, तो उस समय क्या होता है कि हमारा जो जी कलर पॉइंट है ये ओपन हो जाता है, अंदर से जो हमारी वेसल्स में एनर्जी है उसको वापस रिसीव करके उस समय वो बैटरी को हमारी चार्ज कर देता है। यानी कि एक इस तरह काम करता है जैसे कि मोबाइल आप लेके जा रहे हैं, कहीं अपनी रास्ते में यात्रा में है और आपका मोबाइल डिस्चार्ज हो गया तो आपको एक पावर बैंड आपको दिया हुआ है जिससे कि पावर बैंड से आप जो है उस मोबाइल को रास्ते में चार्ज कर सकते हो। यानी कि अगर कोई ये बैटरी किसी भी समय डिस्चार्ज हो जाती है तो वो जी कलर पॉइंट से दोबारा से जो है वो चार्ज हो जाती है। क्लियर समझ में आया? यहाँ पर जो है अब मैं इसका अगर हम उसकी बात करें, Z colour point also called the accumulation point are where the ki and blood of a meridian pool. यहाँ पर भी एनर्जी की और ब्लड यहाँ पर पूल होता है, दोनों मिलते हैं। They are primary at the near the joint of the body, ये ज्वाइंट के आसपास होता है बॉडी के। In treatment they are use primarily for acute condition. ये ज्यादातर जैसे कि मैंने एक्सीडेंट बताया, ये एक्यूट कंडीशन आई और उसमें ये यूज होता है मेनली, स्पेशली पेन में that involve their related organ और चैनल। जैसे कि मेरे को किसी चैनल में, लंग्स चैनल में ही कोई मेरे को पेन आ रहा है तो मैं वहीं पर उसको, उसके जी कलर पॉइंट को ट्रीट करूँगा। ये कोई भी अगर ये कर रहा है तो ना करें प्लीज, इससे डिस्टर्ब हो गया पूरा, ये लाइनिंग आ गई आपकी। आप मोबाइल पे अपने हाथ ना चलाएँ मेरे से ये, क्योंकि वापस जाने मुझे वापस जाके दोबारा आना पड़ता है इसके लिए। इन्होंने लाइनिंग कर दी पूरी। ये मैं वापस आ रहा हूँ एक बार, बस एक मिनट के लिए स्टॉप हो रहा है ये। कोई भी अपने मोबाइल पे ना चलाएँ जिससे कि इस पर निशान आ जाते हैं। ओके, नेक्स्ट वन, जैसे कि अब ये पॉइंट है, जैसे L U six Z cleft point है लंग्स मेरिडियन का, अगर हम इसको सिंगल सिंगल यूज करते हैं तो कैसे यूज कर सकते हैं? एक्यूट कंडीशन में बात कर रहा हूँ, एक्यूट अस्थमा में, विंड हीट में, कॉन्ट्रावेक्शन में और लॉस ऑफ वॉइस में हम इसको यूज कर सकते हैं। एल आई सेवन है, ये भी जी क्लेफ्ट पॉइंट है लार्ज इंटेस्टाइन का। Sore throat, pain and swelling on the face, oppressed feeling in the centre, अगर कुछ रुकावट आपको लग रहा है तो उसमें आपको यूज कर सकते हैं। एस पी एट है, blood stagnation in the uterus, pain in lower back, preventing patient for the bending down. अगर आपको बेंडिंग डाउन में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको इस पॉइंट को यूज करना चाहिए।
स्टोमक 34 कोई ब्रेस्ट से रिलेटेड इशू है, एपिगैस्ट्रिक पेन है, क्रैम्प है, कन्वर्जन है, स्टोमक की वजह से जो, जो कन्वर्जन होता है उसमें हम इस पॉइंट को यूज करते हैं। हार्ट का सिक्स नंबर है, हार्ट पेन है किसी को, कहीं से ब्लीडिंग हो रही है हीट की वजह से, तो भी इसको पॉइंट को यूज करेंगे। एस आई सिक्स है, थ्रोट में अकल्जन हुआ है, सर्वाइकल स्पॉन्डोलाइटिस में, या विजन की कोई प्रॉब्लम है तो इस पॉइंट को हम यूज करते हैं। यूबी सिक्सटी थ्री जो पॉइंट है, कॉलरा, शेकिंग ऑफ हेड जो कि ओपन माउथ से होता है बच्चों को ज्यादातर, ट्रैम्बलिंग लेग्स और एक्यूट सिस्टाइटिस में यूज करते हैं। के फाइव है जो मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग, कोई किसी की मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम है किसी को, जब ब्लड की डेफिशिएंसी की वजह से होती है या स्टेसिस ऑफ ब्लड है तो हम इसको यूज करते हैं। पी फोर पॉइंट है सीवियर चेस्ट पेन में, reckless bleeding due to heat में यूज करते हैं। रूमेटिक हार्ट डिसीज में भी, आरएचडी में भी इसको हम यूज करते हैं पी फोर को। सैंजियो सेवन नंबर है, ये हमारा यूज नहीं करते हैं। लीवर सिक्स है, वो एक्यूट सिस्टाइटिस में, blood stasis in the uterus और लोअर एब्डोमेन, कॉन्स्टिपेशन में और ब्लडी फीसिस में इसको यूज करते हैं। जीबी थर्टी सिक्स है, पेनफुल ऑब्स्ट्रक्शन और atrophy of the lower limbs, या पिजन चेस्ट होती है बच्चों की जो आगे ये छाती निकली हुई होती है, या डॉग बाइट में या स्नेक बाइट में हम इसको यूज करते हैं। इसके अलावा जो हमारी वेसल्स, मैंने एट एक्स्ट्राऑर्डिनरी वेसल्स बताई थी, ये तो हमारे ट्वेल्व ऑर्गन थे, उनके भी जी क्लेफ्ट पॉइंट होते हैं। जैसे कि के नाइन है वो यिन लिंकिंग वेसल और यिन वायमो का जो है वो जी क्लेफ्ट पॉइंट है। Severe and acute mental disorder में, या patient curl up unable to stand और वर्क, या infection and toxic infection of the all kind, जैसे कि किसी को फूड और ड्रग की पॉइजनिंग हुई है तो हम के नाइन पॉइंट का यूज करते हैं। गॉलब्लेडर थर्टी फोर फाइव है, इसको हम यूज नहीं करते हैं। के एट पॉइंट है, मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग में यूज करते हैं, एक्सेसिव, एक्सेसिव मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हो रही है तो। और यूबी फिफ्टी नाइन जो पॉइंट है उसको भी हम यूज नहीं करते हैं। तो ये हमारे मिला के जो है सारे ये जी क्लेफ्ट पॉइंट हुए। इनकी लोकेशन मैंने यहाँ पर एक जगह दी है। ये पीडीएफ जो है, जब मेरा ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तब मैं ये आपको पीडीएफ डिस्ट्रीब्यूट करूंगा। जो, जो मुझे कहेगा कि मैं ग्रुप में नहीं डालूंगा, जो मुझे कहेगा कि मुझे पीडीएफ चाहिए उसी को ये मैं पीडीएफ डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, यानी कि मुझे पता लगेगा किस किस लोगों ने अटेंड किया है। ये सबके जो है लोकेशन है, एल यू सिक्स, पेरिकार्डियम का फोर नंबर है, जैसे यहाँ सी एक्स लिखा तो कोई बात नहीं, पेरिकार्डियम है। हार्ट का सिक्स नंबर है, ये सारे सारे पॉइंट यहाँ पर दिए गए।
Next one is Liu connecting point. ये क्या होता है कि जो जैसे कि एक तत्व है, जैसे कि हम बात कर रहे हैं फायर एलिमेंट, या हम बात करते हैं वुड एलिमेंट। वुड एलिमेंट में दो तत्व हैं, एक तो है लीवर है और एक है गॉल ब्लेडर। ऐसे फायर एलिमेंट में दो तत्व हैं, एक हार्ट है और एक स्मॉल इंटेस्टाइन है। ऐसे ही अर्थ एलिमेंट में दो तत्व हैं, एक स्टोमक है और एक स्प्लीन है। हमारे जो मेटल एलिमेंट है उसमें दो तत्व हैं, एक है लंग्स और एक है लार्ज इंटेस्टाइन। एक एलिमेंट है हमारा वाटर, उसमें है किडनी एंड यूरिनरी ब्लैडर। जब आपस में एक जो तत्व है उन दोनों तत्वों में आपस में एनर्जी का एक जगह एक्सिस और एक जगह डेफिशिएंसी हो जाता है, तो वो ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट से हम उसको बैलेंस करते हैं। तो अगर हम इसकी परिभाषा को देखें, ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट या उसको पैसेज पॉइंट भी बोलते हैं, are where a separate channel split off from the main flow of the channel with the yin and yang paired meridian, can be used to diagnose and treat channel problem based on fullness, जैसे पेन और हीट है, या एम्प्टीनेस है, या स्टिफनेस और वीकनेस में हम इसको यूज करते हैं। यानी कि ऐसा कहना चाह रहा हूं मैं कि अगर मैं बात करता हूं लीवर की और गॉलब्लेडर की, मैं इनके ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट को इन्फ्लुएंस चेक करूंगा, एक मेरा टोनिफिकेशन आएगा और एक मेरा सिडेशन आएगा। तो जो टोनिफिकेशन आ रहा है तो मतलब वहां पर एनर्जी कम है, जो सिडेशन आ रहा है यानी कि वहां पर एनर्जी एक्सिस है। तो मैं टोनिफिकेशन जो, अ, ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट का जो टोनिफिकेशन पॉइंट है, लीवर, अ, गॉलब्लेडर अगर, अ, को मुझे टोन करना है तो गॉलब्लेडर का ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट को मैं टोन करूंगा और लीवर के ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट को मैं सिडेट करूंगा। ये पॉइंट्स हैं उनके। अगर हम बात करें, there are 16 Liu connecting point, one for each of the 12 meridian, यानी कि एक तो ये सोलह, अ, 16 ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट होते हैं, 12 तो मेरिडियन के 12 पॉइंट हो गए, दो मेरिडियन के ग्रेट ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है, जैसे कि एक तो स्टोमक के साथ है और एक स्प्लीन के साथ है, तो मिलाकर 14 पॉइंट हो गए। फिर एक हमारा जो कॉन्सेप्शन वेसल और गवर्निंग वेसल होता है, एक एक इनका भी पॉइंट होता है, अ, ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट, तो दो ये हो गए, यानी कि कुल मिलाकर 16 पॉइंट होते हैं। अगर हम इनकी बात करें तो अगर अब सिंगल सिंगल पॉइंट को अगर हम ट्रीट करते हैं तो उनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। लंग्स मेरिडियन में एल यू सेवन है, ये ट्रीट होता है एक्सटीरियर विंड, बॉडी एक् में, चिलनेस और फीवर में, runny nose, sneezing and sadness में इसको यूज करते हैं। जैसे कि लार्ज इंटेस्टाइन मेरिडियन है एल आई सिक्स, उसका ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है। एडिमा इन जो है, अगर लंग्स की वजह से एडिमा का किसी को हो जाता है, लंग्स क्या करता है, वाटर रेगुलेटिंग फ़ंक्शन करता है। लंग्स का जो काम है वो वाटर का रेगुलेट करने का काम है। किडनी क्या काम करती है, किडनी वाटर को बाहर निकालने का काम करती है और लंग्स वाटर को रेगुलेट करने का काम करता है। तो जब भी बॉडी में एडिमा हो जाता है तो हमें लंग्स का भी यूज करना चाहिए। तो एल आई सिक्स उसके लिए पॉइंट है। स्टोमक मेरिडियन एस टी फोर्टी जो है वो ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है। ये हमारी बॉडी में से फिल्म को निकालता है, या कोई बाइपोलर डिसऑर्डर किसी को है तो उसको भी ट्रीट करता है। मैनिक, किसी को मैनिक डिप्रेशन है उसको भी ये ट्रीट करता है स्टोमक 40 पॉइंट। स्टोमक 18 जो पॉइंट है ये ग्रेट ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है। स्टोमक 18 एक और पॉइंट इसमें है ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट जो कि स्टोमक 18 है, that is a great liu connecting point of the stomach meridian. It's treat stomach fire, liver की स्टेग्नेशन, डिस्टेंशन, स्वेलिंग और abscess of the breast. Breast में कोई एब्सिस हो जाता है, लीवर की स्टेग्नेशन हो जाता है, स्टोमक में हीट हो जाती है, इन सबको ये कम करने का काम करता है। ये जो आपकी जो सीवी मेरिडियन है, सीवी मेरिडियन जो है आपकी, वो डायफ्राम को यहाँ से सीवी मेरिडियन यहाँ से क्रॉस करती है और उसके बाद में लीवर 18 से वो निकलती है, यानी कि एक एनर्जी लीवर 18 से निकलती है। ये इसका जो आपस में ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट करती है। तो यानी कि stomach 18 is the liu connecting point. ऐसे ही स्प्लीन मेरिडियन है एस पी फोर का मैनिक, ये जो है ये ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है और मैनिक डिप्रेशन में या रेस्टलेसनेस में यूज होता है। इसमें भी स्प्लीन मेरिडियन में भी एक ग्रेट ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है जिसका नाम है स्प्लीन 21। ये पॉइंट पे क्या होता है कि जो हमारे बारह की बारह जो मेरिडियन है वो यहाँ पर आकर मिलती है, यानी कि this is S P twenty one is the great liu connecting point. When this point is deficient, जब ये पॉइंट आपका डेफिशिएंट हो जाएगा तो ऑल ज्वाइंट आर फ्लैसिड, आपके सारे पॉइंट जो है, जो सारे ज्वाइंट जो है लुंज पुंज हो जाएँगे। And when axis pain all over the body, अगर आपको ये पॉइंट एक्सिस हो गया तो आपको पूरे शरीर में पेन आएगा, है ना। ये क्या काम करता है, ये it descend the lungs की, लंग्स की को नीचे की तरफ भेजने का भी काम करता है। हार्ट मेरिडियन में एच फाइव है, एजिटेशन में, डिप्रेशन में और स्ट्रेस में काम आता है। स्मॉल इंटेस्टाइन का एस आई सेवन है, ये कामनेस में काम आता है और आपको इमोशन और एंजाइटी को रेगुलेट करता है, काम करता है, मतलब शांति लाता है। यूरिनरी ब्लैडर का मेरिडियन का यूबी फिफ्टी एट है, cold in the lower back और वाटर रिटेंशन में काम आता है। किडनी मेरिडियन का के फोर है, हाइपर इमोशन में काम आता है। पेरिकार्डियम मेरिडियन का पी सिक्स इंसोमिनिया, एंजाइटी और नोजिया है।
सैंजियो का एस जे फाइव है जो flaccid syndrome in elbow joint में होता है उसमें काम आता है। गॉल ब्लैडर में जीबी थर्टी सेवन है, इनेबिलिटी टू वॉक और आई प्रॉब्लम में यूज होता है। लीवर मेरिडियन में लीवर फाइव है जो जेनेटल इचिंग अगर होती है या बहुत ज्यादा या डिप्रेशन में काम आता है। गवर्निंग वेसल का गवर्निंग वेसल वन है जो बैक पेन या वर्टिगो में काम आता है। कंसप्शन वेसल का सीवी फिफ्टीन है, कोई भी स्किन प्रॉब्लम है और एब्डोमेन में कोई प्रॉब्लम है तो उसमें यूज होता है। तो ऐसे करके ये हमारे सिक्सटीन ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है। इसके ये मैंने उसके लोकेशन आपको दी है कि कहाँ कहाँ ये पॉइंट हैं। एल यू सेवन कहाँ है, पी सिक्स कहाँ है और आपका हार्ट फाइव कहाँ है। इनको एक बार आप देख सकते हैं कि कहाँ पर इनकी लोकेशन है। इसके अलावा ये मैंने फिगर दिया है, याद करने के लिए लिया था नेट से। तो जैसे हार्ट का एच फाइव और S I seven, liver five और जी बी थर्टी सेवन आपस में ल्यू कनेक्टिंग है, एस टी फोर्टी और एस पी फोर, ये दो ल्यू कनेक्टिंग लिखे हैं। S, S P twenty one major Liu connecting point है और यहाँ जू ली लिखा है, नाम लिखा है उसका, लेकिन ये S T eight eighteen number point है, ये भी, अ, जो है मेजर ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है। पेरिकार्डियम सिक्स और सेंजियो फाइव, किडनी का फोर नंबर, यूरिनरी ब्लैडर का fifty eight number, L U seven और एल आई सिक्स, रैन फिफ्टीन और डी यू वन, ये आपके ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है, इनकी लोकेशन दी है। इसके अलावा कुछ ऐसे पॉइंट है जिसमें आपके तीन मेरिडियन आकर मिलती हैं। यहाँ पर तो दो मेरिडियन स्प्लिट हो रही थी, कुछ ऐसे पॉइंट है जो जहाँ पर आपके तीन मेरिडियन आकर मिलती हैं, दो पैरों में होते हैं और वो दो हाथों में होते हैं। They are four group Liu points which are used in case where three related meridian are imbalances. जैसे कि टी डब्ल्यू एट यानी एस जे एट जो पॉइंट है, यहाँ पर तीन यांग मेरिडियन मिलती हैं आर्म्स की, हाथों की, जैसे कि एल आई है, एस जे है और एस आई, तीनों जो मेरिडियन है एस जे एट पर आकर मिलती है। ऐसे पेरिकार्डियम फाइव है, यहाँ पर हाथ में होने वाली जो तीन मेरिडियन है, जैसे लंग्स, पेरिकार्डियम और हार्ट, ये तीनों आकर पी फाइव पर मिलती हैं, तो ये ल्यू कनेक्टिंग पॉइंट है, तीन मेरिडियन मिलने वाला। जीबी थर्टी नाइन है, यहाँ पर तीन मेरिडियन मिलती है, स्टोमक, गॉलब्लेडर और यूरिनरी ब्लैडर की, जीबी थर्टी नाइन पर, ये लेग्स पे पॉइंट है आपका। और एक एस पी सिक्स पॉइंट है, T three yin meridian in the leg, जो स्प्लीन, लीवर और किडनी यहाँ पर आकर मिलती है। नेक्स्ट वन, ये मैंने एक पिक्चर ले ली थी, तीन मेरिडियन को दिखाया गया है कि ये लीवर मेरिडियन यहाँ पर मिली है, ये आपकी स्प्लीन मेरिडियन है और ये किडनी मेरिडियन है और एस पी सिक्स पे ये सेंजियो पॉइंट पे एस पी सिक्स पे ये आकर मिल रही है। तो ये पिक्चर मुझे मिली थी तो ये मैंने नेट से ली थी। तो ऐसे टिपल गॉल ब्लैडर नाइन थर्टी नाइन के लिए भी है, ऐसे पेरिकार्डियम फाइव के लिए भी है और एज एस जे एट के लिए भी ऐसे ही हमारे यहाँ पर मिलती है। इसके अलावा बैक शू पॉइंट और फ्रंट शू पॉइंट है, ये इनको हम अलार्मिंग पॉइंट बोलते हैं। Back shu point are the point on the back where qi of the respective Zangfu organ is infused. आपके शरीर में बैक पे यानी कि पीठ पे दोनों स्पाइन के दोनों तरफ बैक शू पॉइंट होते हैं और हर ऑर्गन के बिल्कुल पीछे वो पॉइंट है। जैसे मैं हार्ट की बात कर रहा हूँ तो हार्ट का 15 नंबर यूबी 15 वहां पर होता है, वो हार्ट का बैक शू पॉइंट है। They are located on either side of the vertebra, दोनों तरफ होते हैं कॉलम के, in close proximity to the spinal ganglia and their respective Zangfu organ, hence the back shu points. इसलिए उसको बैक शू पॉइंट बोला है कि हर ऑर्गन के पीछे एक पॉइंट होता है। Each of the Zangfu organ has a back shu point. हर जितने भी ऑर्गन है उन सबका बैक शू पॉइंट है, जबकि सेंजियो हमारे शरीर के अंदर नहीं होता है, लेकिन सेंजियो का भी बैक शू पॉइंट होता है, इसलिए 12 बैक शू पॉइंट होते हैं। ऐसे फ्रंट म्यू पॉइंट है, ये तो बैक शू पॉइंट तो पीछे होते हैं और फ्रंट म्यू पॉइंट हमारे वेनरल एस्पेक्ट्स पे होते हैं, आगे की तरफ होते हैं, यानी कि एब्डोमेन में और चेस्ट लेवल पे। यानी कि front mu point are located on the ventral yin aspect of the body, while the back shu point are the dorsal yang aspect. Dorsal में पीछे होते हैं बैक शू पॉइंट और फ्रंट म्यू पॉइंट जो है आगे की तरफ होते हैं। The qi of the back shu and front mu point communicate directly to the related Zangfu organ. जो आगे जो फ्रंट शू पॉइंट है और जो बैक शू पॉइंट है वो आप आपस में कम्युनिकेट, कम्युनिकेट करता है अंदर जो ऑर्गन है उससे। जैसे मैं हार्ट की बात करता हूँ, हार्ट का बैक शू पॉइंट है यूबी फिफ्टीन और फ्रंट म्यू पॉइंट है उसका, आ, मैं कंफ्यूज कर रहा हूँ, यूबी फोर्टीन है, वो दोनों आपस में कम्युनिकेट करते हैं ऑर्गन से, यानी कि हार्ट से। A feature in the distribution of these points is that the level of the front mu point on the abdomen corresponds to that the back shu point of the back. ये जो जो पॉइंट होते हैं ये लगभग उस ऑर्गन के लेवल पे ही होते हैं, यानी कि जहां पर हार्ट है उसके आगे और पीछे ही होगा वो पॉइंट। लीवर है तो लीवर के आगे पीछे ही होगा वो पॉइंट। क्लियर है? यानी कि उनका लेवल बराबर होता है।
ये मैंने एक जगह लिखा है, जैसे लंग्स का L U one front mu point है, यूरिनरी ब्लैडर थर्टीन नंबर इसका बैक शू पॉइंट है, लार्ज इंटेस्टाइन का स्टोमक 25 फ्रंट म्यू पॉइंट है और यूरिनरी ब्लैडर 25 इसका बैक शू पॉइंट है, स्टोमक का CV twelve front mu point, urinary bladder 21 back shu point, spleen का liver 13 front mu point, urinary bladder 20 is the back shu point, heart का CV 14 is the front mu point, urinary bladder 15 is the back shu point, small intestine का CV four is the front mu point, urinary bladder 27 is the back shu point, urinary bladder का CV three is the front mu point और urinary bladder 28 is the back shu point. ऐसे किडनी का GB 25, urinary bladder 23, pericardium का CV 17 और यूरिनरी ब्लैडर 14, सैंजियो का CV 5 and urinary bladder 22, gall bladder का गॉल ब्लैडर 24 और यूरिनरी ब्लैडर 19 और लीवर का urinary bladder sorry liver 14 is a front mu point और back shu point is a liver urinary bladder 18। ऐसे मिलाकर हमारे 12 फ्रंट म्यू पॉइंट है और 12 ही हमारे बैक शू पॉइंट है। ये इसकी मैंने एक फिगर ली है, कहां पर इसकी लोकेशन है बैक शू पॉइंट की और ये जो है किससे रिलेटेड है, ये मैंने सारे इसके लिए हैं। क्लियर है? ये फिगर आप देख सकते हो। ये इसके फ्रंट व्यू पॉइंट की मैंने फिगर ली है कि कहां कहां उसकी लोकेशन है। फ्रंट व्यू पॉइंट की लोकेशन मैंने आपको बताई। आज का टॉपिक मेरा इतना ही था कि मैंने आप कल हम थोड़ा और आगे चलेंगे कि डिस्टल पॉइंट और इन्फ्लुएंशियल पॉइंट क्या होते हैं, हम उसके बारे में बात करेंगे। थैंक यू वेरी मच. कल फिर मिलते हैं इसी समय हम, और आईडी और पासवर्ड यही होगा।
Thank you sir.
Thank you very much.
Thank you
Thank you sir. Thank you very much. Thank you very much sir.
Thank you very much.
Thank you sir.
Thank
sir मैंने कलर थेरेपी में डाली थी आईडी और।